स्पीडी कुकिंग में आपका स्वागत है क्विक पास्ता एन माइक्रोवेव बनाते हैं तो पास्ता को एक बॉल में लेके पास्ता धक में तक पानी डालना है उसमें डालके माइक्रोवेव में रखके उसको धक के तीन मिनिट पकाना है पकाने के बाद बाहर निकालके पानी को drain कर देना है इस बार ढकन हटा के बिना ढके वे पकाना है और इसमें पास्ता सास डालते हैं दो टेबल स्पून और अंदा से अगर ज्यादा पास्ता है तो ज्यादा दालियेगा डालके दो मिनिट और पकाना है खुला पका के बाहर निकालना है उसके बाद फ्रेश बेसल मिन्ट लीव्स को चौप करके डालना है साल्ट और पेपर थोड़े डालना है और ग्रेट चीज डालना है बहुत जट पर बहुत ही टेस्टी बन जाता है